हे व्हाट्सअप गाइज, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं SHAMSHER ALI और आप मुझे देख रहे हैं Vivo chemistry चैनल पे। तो आज की ये वीडियो काफी ज्यादा शानदार होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से हम लोग ये पढ़ेंगे कि बड़े पैमाने पर इंडस्ट्रियल लेवल पर क्लोरोबेंजीन का निर्माण कैसे किया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस रिएक्शन का नाम है Raschig Process. Raschig Process में केवल और केवल क्लोरोबेंजीन का ही निर्माण किया जाता है और ये काफी बड़े पैमाने पर इसका निर्माण किया जाता है। जितने पूरे विश्व में क्लोरोबेंजीन का मैन्युफैक्चरिंग होता है इसी प्रोसेस के द्वारा किया जाता है। तो अगर आपसे पूछे कि Raschig Process में किस कंपाउंड का निर्माण होता है तो कहिएगा क्लोरोबेंजीन का या बेंजाइल क्लोराइड का। तो चलिए हम लोग ये देखते हैं कि आखिर Raschig Process है क्या, रिएक्शन कैसे होती है और क्लोरोबेंजीन कैसे बनता है। तो इसके लिए आप कॉपी और पेन ले लीजिए, फिर नोट्स बनाना शुरू करिए और इतना याद रखिएगा कि BOARD लेवल एग्जाम में कन्वर्जन में इससे क्वेश्चन पूछ देता है। अब देखिए, पूछेगा कि Raschig Process क्या है, तो कहिएगा कि जब Benzene वेपर, Benzene वेपर का मतलब Benzene के वाष्प, Benzene वेपर को HCl और ऑक्सीजन के मिश्रण के साथ CuCl2 की उपस्थिति में गर्म करते हैं, तो गर्म करने के बाद ये क्लोरोबेंजीन का निर्माण करता है। किसका? क्लोरोबेंजीन का निर्माण करता है और इसी प्रोसेस को हम लोग Raschig Process कहते हैं। ये एक इंडस्ट्रियल प्रोसेस है, इंडस्ट्रियल प्रोसेस है और इससे बड़े पैमाने पर क्लोरोबेंजीन का निर्माण किया जाता है। तो अगर फिर से रिपीट करना हो तो क्या कहिएगा? कहिएगा जब Benzene वेपर को HCl और ऑक्सीजन के साथ CuCl2 की उपस्थिति में गर्म किया जाता है तो क्लोरोबेंजीन का निर्माण होता है। इस प्रोसेस को Raschig Process कहा जाता है। यह Raschig Process जो है इंडस्ट्रियल प्रोसेस है और इससे बड़े पैमाने पर क्लोरोबेंजीन का निर्माण किया जाता है। तो आप इसको लिखिए और ये कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए वीडियो को और हमारा उत्साह बढ़ाइए कमेंट करके और चैनल को सब्सक्राइब करके, ताकि इसके आगे 16 नंबर एपिसोड नेम रिएक्शन का ला सकूं। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.